हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ Eid special sufiyani chicken stick smoky की रेसिपी, जो बहुत ही लाजवाब बनकर रेडी होती है, बहुत ज़्यादा जूसी बनती है। इस ईद इस चिकन स्टिक की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको अच्छी लगे मेरी रेसिपी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। एक लाइक ज़रूर से कीजिए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले हम हाफ़ के जी जो है तो बोनलेस चिकन लेंगे, बिना हड्डी वाला लेंगे। इस तरीके से छोटे छोटे क्यूब्स में काट लेंगे, वॉश कर लेंगे और निथार लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून जो है तो वाइट पेपर पाउडर और फिर इसमें वन पिंच जितनी हल्दी डालेंगे, बिल्कुल नाम के बराबर हमें हल्दी डालना है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, वन से टू टेबल स्पून जो है तो लेमन का जूस डालेंगे जिससे खटास बढ़िया तरीके से आ जाए। वन टीस्पून है तो इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। अच्छे तरीके से हम इन्हें इसे मिक्स करना है ताकि ये जो है तो अंदर से बहुत ही जूसी और बढ़िया बन सके। तो पहला मैरिनेशन तो ये है हमारा, एक बार हम इस तरीके से मैरिनेशन करेंगे और इसे आधे से एक घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये जो है तो अंदर तक के इसमें लेमन वगैरह चले जाए और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा जूसी और अच्छा है। अब इसे हम एक घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेशन के लिए। अब हमारा सेकंड मैरिनेशन के लिए हम एक मसाला बनाएंगे। उसके लिए हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर एक पैन रखेंगे, उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून भर के साबुत धनिया, वन टीस्पून भर के ज़ीरा डालेंगे और इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे और थोड़ा इसे चटकने देंगे। हाँ, मीडियम फ्लेम पर हमें इसे मतलब कि रोस्ट करना है ताकि इसकी बढ़िया खुशबू आ जाए। थोड़ी देर हम इसे रोस्ट करेंगे, फिर इसमें वन टेबल स्पून जितनी सौंफ डालेंगे। तो सौंफ की क्वांटिटी आप कम भी कर सकते हैं। इसे भी अच्छे तरीके से हम रोस्ट करेंगे। पाँच से सात मिनट में ये सारी चीज़ें बढ़िया तरीके से रोस्ट हो जाएंगी। इसकी खुशबू आने लगे तो बस फिर हम गैस बंद कर देंगे। अब यहाँ पर एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें ये जो रोस्ट किया हुआ हमारा धनिया और ज़ीरा है ना वो डाल देंगे। लेकिन हमें रोस्ट ज़्यादा नहीं करना, ये जल जाते हैं। वन टेबल स्पून भर के हम काजू डालेंगे यहाँ पर और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिएगा इस तरीके का पाउडर बनाना है, एकदम फ़ाइन बनाना है हमें, मोटा मोटा दरदरा नहीं बनाना। मिक्सी के जार में बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो इस तरीके का जो है तो हमें इसका एक पाउडर बनाना है जिससे बहुत बढ़िया खुशबू और फ्लेवर आएगा। अब इसे भी हम साइड में रख देंगे। फिर से हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर पैन रखेंगे, वन टेबल स्पून भरकर इसमें हम ऑयल डालेंगे और टू टेबल स्पून भरकर हम बेसन डालेंगे इसमें। तो ज़्यादा हमें बेसन इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ टू टेबल स्पून। और इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम बटर डालेंगे ताकि जो हमारा स्मोकी चिकन स्टिक है तो उसमें बटरी स्वाद आ जाए, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। ज़रूर इस रेसिपी को इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। तो इसे अच्छे तरीके से हम सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा बटर डालेंगे ताकि बटर का भी बढ़िया फ्लेवर आ जाए।
लगभग वन टेबल स्पून इसमें हम बटर डालेंगे और फिर से इसे रोस्ट करेंगे। थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे, ज़्यादा नहीं हमें ब्राउन होने देना है, लेकिन धीरे धीरे इसे अच्छा ब्राउन होने देंगे। मतलब कि इसका सारा कच्चापन हमें निकालना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं, बस इसका कच्चापन निकल जाए तो बस फिर हम गैस को जो है तो बंद कर देंगे। बाकी इससे पहले हम अच्छी तरीके से इसे मिक्स करेंगे ताकि ये बेसन अच्छी तरीके से भुन जाए। तब ये जो बेसन है मस्त बढ़िया तरीके से हमारा भुन चुका है। अब इसे दो से तीन मिनट ही हम भूनेंगे क्योंकि थोड़ा सा ही बेसन है ना, बहुत जल्दी भून करके रेडी हो जाता है। तो लीजिएगा इस यहाँ पर हमारा बेसन है भून चुका है, सिर्फ हमने गोल्डन भुना है, इसे अब गैस बंद कर देंगे। और फिर हम जो है तो अपना चिकन अच्छे तरीके से मैरिनेट हो चुका तो अब इसमें टू टेबल स्पून भर के दही डालेंगे। तो दही एकदम जो घाटा वाला होता है वो डालना है, या तो फिर घी, अगर घाटा दही ना हो तो छान कर दही टू टेबल स्पून इस्तेमाल किए। अब जो बेसन को हमने रोस्ट करके रखा है वो इसमें डाल देंगे। फिर जो हमने मसाला पीस के रखा है ना वो भी इसमें हम डाल देंगे। इसमें डालेंगे हम थ्री टेबल स्पून भर कर घर की जो मलाई होती है ना वो डालेंगे। तो मेरे पास में मलाई थोड़ी कम थी, लेकिन आप ज़रूर से थ्री टेबल स्पून यूज़ करें। इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, बिल्कुल थोड़ी सी डालना है हमें, जैसे कि वन पिंच जितनी। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना। तो पहले नमक वगैरह तो हमने इस्तेमाल कर दिया था, तभी नमक इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं। तो देखिएगा इस इस चिकन में बिल्कुल भी वाटर नहीं निकला है, नहीं तो नॉर्मली ऐसा होता है कि चिकन को हम मैरिनेट करने के लिए रखो ना तो इसमें वाटर निकलता है। तो इसकी वजह यह है कि हम चिकन को अच्छे तरीके से निथारते नहीं है ना। अगर चिकन वॉश करने के बाद में बढ़िया तरीके से हमने निथार लेना तो जल्दी इसमें वाटर नहीं निकलता। तो ये मसाला लगा कर हमने रेडी कर दिया है। अब अगर आपके पास में टाइम हो तो आप एक से दो घंटे इसे इसी तरीके से मैरिनेट करने के लिए रखिए, अगर टाइम ना हो तो भी चलेगा। अब हम एक इस तरीके की स्टिक लेंगे, तो अगर आपके पास में जो पतली वाली स्टिक होती है ना तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और इस तरीके की जो आइसक्रीम वाली स्टिक होती है वो भी इस्तेमाल करेंगे। लेकिन पतली वाली स्टिक से ना बहुत जल्दी हो जाता है, तो हमारे पास में वो नहीं थी तो हमने ये इस्तेमाल कर लिया। अब चिकन की हम एक एक से बोटियाँ लेंगे और इस स्टिक में इस तरीके से फंसा देंगे। आसानी से फंस जाती है क्योंकि चिकन को हमने मैरिनेट करके रखा है ना तो बहुत ज़्यादा अंदर से टेंडर हो चुका था, एकदम सॉफ्ट हो चुका था, तो जल्दी से ये स्टिक में फंस जाती है। और जो दूसरी बारीक वाली होती है उससे तो बहुत ही जल्दी काम हो जाता है। तो अगर आपके पास में वो अवेलेबल है तो आप ज़रूर वो इस्तेमाल करें। तो हम चिकन के पाँच से छः पीस एक स्टिक में इस तरीके से फंसा लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा जो है मसाला लगा लेंगे इस तरीके से, और थोड़ा दूर दूर इन बोटियों को कर देंगे ताकि जो है तो ये अच्छी तरीके से फ्राई हो सके। तो यहाँ पर हमारी एक स्टिक रेडी है। तो इसी तरीके से हम अपनी सारी स्टिक जो है तो रेडी करके रख देंगे। स्टिक बनाने के बाद भी आप इससे मैरिनेशन के लिए एक घंटा रख सकते हैं। हमने तो ऐसा ही किया था, अभी इस तरीके से स्टिक सारी बना ली थी और एक घंटा हमने फ्रिज में रख दिया था। ना ही इसमें पानी छूटता है ना कुछ, बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसी स्टिक रहती है। तो ये सारी स्टिक हमने बनाकर रेडी कर ली है।
अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे, इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और वन टेबल स्पून जो है तो बटर डालेंगे। बटर से है ना तो बहुत ही बढ़िया ज़्यादा लाजवाब स्वाद आता है, तो ज़रूर आप बटर इस्तेमाल करें। और इसमें बहुत कम ऑयल बटर लगता है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगता। अब एक एक करके हमारी स्टिक लेंगे और इसे हम पैन में डालेंगे। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात, बिल्कुल भी हमें फुल फ्लेम पर नहीं बनाना है। इस स्टिक को हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करना है। सिर्फ तीन से चार मिनट में देखिएगा इसे इसमें कलर आना शुरू हो जाता है। अब इसे हम पलट देंगे धीरे धीरे। आठ दस मिनट में स्लो फ्लेम से मतलब मीडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे ना तो ये स्टिक बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्राई हो जाएंगी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेंडर हो चुकी है ये स्टिक्स और जो चिकन है बहुत ही अच्छा बढ़िया जूसी हो चुका है। तब इसे नीचे ऊपर करके चारों तरफ से हमें इस तरीके से पकाना है, ऐसा नहीं कहीं पकाना और कहीं पर छोड़ देना। तो इस तरीके से जो है हमारे दस मिनट हो चुके थे, हमारी स्टिक जो है कितनी बढ़िया बनकर रेडी हो चुकी थी, बढ़िया कलर आ चुका था। इस तरीके से हम हमारा दूसरा बैच है वो भी फ्राई कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, स्टिक स्टिक को स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो स्मोकी फ्लेवर के लिए हम गैस ऑन करेंगे और एक इस तरीके का जो चिमटा होता है ना तो उसमें हमारी स्टिक पकड़ेंगे और इस तरीके से ऊपर से हमें इसे जो है तो थोड़ा सा सीकना है, ताकि जो रेस्टोरेंट में स्ट्रीट फूड में जो सीके हुए स्मोकी स्टिक आते हैं ना तो सेम एग्जैक्ट उसी तरीका का फ्लेवर इसमें आएगा। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। ज़रूर इस टिप्स को आप ध्यान में रखेंगे और इस तरीके से इस ईद को ज़रूर बना के देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके घर को ये sufiyani स्टिक्स कैसी लगी। तो इस तरीके से हम तीन से चार मिनट सारे स्टिक को जो है तो स्मोक दे देंगे। अब यहाँ पर हमारी सर्विंग डिश है और यहाँ पर पुदीने की चटनी और प्याज के लच्छे के साथ में सर्व करेंगे। तो आई होप गाइज़ आपको ये सुपर डिलीशियस sufiyani स्टिक की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ज़रूर से ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।